ओम शांति। आज 7 सितंबर 2023 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज जन्माष्टमी का पावन पर्व बहुत धूमधाम से मनाया जा रहा है। आप सभी को भी श्री कृष्ण जन्माष्टमी की बहुत बहुत हार्दिक बधाइयाँ। हम सबके लिए बहुत सुंदर खुशखबरी शिव बाबा सुनाते हैं कि अब आप नई दुनिया में जा रहे हैं, जहाँ पर सतयुगी दुनिया में सबसे फर्स्ट प्रिंस हैं श्री कृष्ण जी, जो सोलह कला संपूर्ण संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम, डबल अहिंसक हैं। उन्हें सदा प्रसन्न चित्त दिखाया जाता है। ये यादगार है कि विकट से विकट परिस्थितियों को फेस करते हुए भी आपकी प्रसन्नता कभी जाए ना, आप सदा प्रसन्न चित्त रहें। आज के दिन माताएं श्री कृष्ण जी को झूला झुलाती हैं, व्रत रखती हैं। सच्चा व्रत है कि हमें मन वचन कर्म से कभी किसी को दुख नहीं देना है। झूला झुलाने के साथ साथ अपने आप को भी देखेंगे, क्या हम अतीन्द्रिय सुख के झूले में झूल रहे हैं। झांकियों का दर्शन करते करते अपने जीवन को भी झांकना बहुत जरूरी है। क्या हम भी यहाँ पर रहते हुए उनके समान गुणों से संपन्न बने हैं? ऐसी नई दुनिया में चलने के लिए हमें अपने जीवन में परिवर्तन लाना है और दृढ़ संकल्प करना है कि हम सदा प्रसन्न चित्त रहेंगे, खुश रहेंगे, खुशियाँ बांटेंगे। आज की मधुर मुरली में बाबा ने विशेष रूप से कहा कि आज के दिन आप सबको अंतर स्पष्ट करो। श्री कृष्ण जी में और परमात्मा शिव में महान अंतर कौन सा है? शिव रचयिता है, श्री कृष्ण जी उनकी प्रथम रचना है। शिव निराकार हैं और श्री कृष्ण जी सोलह कला संपूर्ण संपूर्ण निर्विकारी दिव्य आत्मा है। दोनों में अंतर स्पष्ट करना है। ब्रह्मा बाबा कभी-कभी बातचीत करते हैं और उन्हें वंडर लगता है कि मैं शिव बाबा को बार-बार क्यों भूल जाता हूँ। क्या बाबा के आने से मुझको याद आती है और बाबा के चले जाने से मैं भूल जाता हूँ? पर मैं तो बाबा का बच्चा हूँ ना, मैं शिव बाबा को क्यों भूल जाता हूँ? मुझे एक शिव बाबा को याद करना है।
बाबा ही त्रिनेत्री त्रिकालदर्शी है, सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान देते हैं। बाबा ने कहा, मैं सिक्के लदे बच्चों को ज्ञान की एक बूंद देता हूँ, निरंतर मुझे याद करो। दे से दे के सब संबंधों को भूल जाओ, एक मुझे याद करो। माया याद करने नहीं देगी, लेकिन आपको याद की रेस करनी है। याद से ही माया जीत बनेंगे। गाते हैं ज्ञान सूर्य प्रगटा, अज्ञान अंधेर विनाश। बाबा जब आते हैं अज्ञान के अंधकार को दूर करते हैं। आत्मा और परमात्मा का मिलन इसी समय होता है, इसी को राजयोग कहते हैं। कोई भी मनुष्य आत्मा ये योग नहीं सिखा सकती, बाबा स्वयं राजयोग सिखाते हैं। बाबा ने कहा, गाते हैं आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल, सुंदर मेला सज रहा जब सतगुरु मिला दलाल। ये मेला इसी समय लगता है जिस समय बाबा आकर आत्माओं को पावन बनाते हैं। साथ साथ बाबा ने कहा कि इस समय तुम बच्चों को याद का पुरुषार्थ विशेष करना है। आपको साकार में होते भी निराकार शिव बाबा को याद करना है। इस आकार के माध्यम से भी निराकार शिव बाबा याद रहे। इस ब्रह्मा बाबा को देखते भी जो शिव बाबा को याद करते हैं तो ये बुद्धि की लगन का परिणाम है। ऐसे आप दिलाराम की सच्ची सच्ची दिलरुबा हो। आज वरदानी दिवस पर चलते फिरते याद रहे, मैं दिलाराम की दिलरुबा हूँ। मुझे सबको सुख देना है, सुख देना है, सुख प्राप्त करना है। अब सुनते हैं आज के मधुर महावाक्य राजयोगिनी बड़े दीदी से।
ओम शांति। बाबा कहते मीठे बच्चे, विचार सागर मंथन कर श्री कृष्ण और परमात्मा शिव के महान अंतर को स्पष्ट करना है। प्रश्न है, ब्रह्मा बाबा अपने आप से क्या बातें करते हैं और उन्हें वंडर क्या लगता है? ब्रह्मा बाबा अपने आप से बातें करते, पता नहीं क्या होता है जो शिव बाबा घड़ी घड़ी भूल जाता है। ऐसे तो नहीं कि जब आप प्रवेश करते हैं तब याद रहती है, बाबा चले जाते हैं तो याद भूल जाती है।
परंतु मैं तो उनका बच्चा हूँ, याद भूल क्यों जाती? क्या मेरी याद से बाबा आते हैं? ऐसे ऐसे बाबा अपने आप से बातें करके वंडर खाते हैं। गीत है, तो प्यार का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम। ओम शांति। शिव बाबा बैठ करके अपने सिक्के लदे बच्चों को समझाते हैं कि गीता का भगवान कौन है, क्योंकि इस समय भारत में अज्ञान अंधियारा, इसको कहा जाता है घोर अंधियारा। फिर सोचना चाहिए ज्ञान का। परमपिता परमात्मा को मनुष्य मानते हैं कि वो ज्ञान का सागर है, नॉलेजफुल है। अच्छा, वो ज्ञान का सागर है, फिर उनसे क्या मिलता है? नदियों से तो पानी मिलता, तो भर भर कर स्नान भी करते हैं। तुमको तो ज्ञान सागर से क्या मिलता है? एक बूंद। बाप आकर बच्चों को समझाते हैं कि मैं ज्ञान का सागर हूँ, तुमको एक बूंद देता हूँ। कौन सी बूंद? सिर्फ कहता हूँ कि मैं तुम्हारा बाप हूँ, तुम मुझे याद करो। समझो हम अपने शांति धाम सुख धाम में चले जाते हैं। बाबा को याद करते करते शांति धाम सुख धाम चले जाते हैं। ज्ञान सागर एक सेकंड में जीवन मुक्ति वैकुंठ में भेज देते हैं। घर बैठे भी दिव्य दृष्टि दे देते हैं। मनुष्य तो एक दो को सामने दृष्टि देते हैं, बाबा घर बैठे साक्षात्कार करा लेते हैं। एक बूंद मिलने से तुम यहाँ से उड़ जाते हो ऊपर, जहाँ बैठे बैठे तुम वैकुंठ में चले जाते हो। अब बाबा समझाते गीता का भगवान कौन? वो है ज्ञान का सागर निराकार। मनुष्य तो गाते हैं श्री कृष्ण के लिए। अब तुम्हें समझना है कि कृष्ण ने तो ज्ञान नहीं सुनाया। पहले पहले तो कहते हैं कृष्ण ने माता के गर्भ से जन्म लिया, कंसपुरी थी, फिर आवाज़ हुआ, हे कंस तुमको मारने वाला आया है। कंस जरासिंध अकासुर बकासुर पाप आत्माएं सबका विनाश करने के लिए उनका जन्म दिखाते हैं। तो श्री कृष्ण ने जन्म लिया, वह तो छोटा था, फिर ज्ञान कब दिया? ये तो युद्ध के मैदान में दिखाते हैं कृष्ण का बड़ा रूप, छोटा तो नहीं देखते। वैसे श्री कृष्ण जयंती के बाद फिर गीता जयंती दिखाते हैं। कुछ समय के बाद जब वह बड़ा हुआ तब ज्ञान दिया होगा। ये भी दिखाते हैं जन्म लिया है, टाइम भी दिखाते हैं रात्रि के समय। या तुम देखते हो शिव बाबा की पदरामणि होती है, ब्रह्मा तन में अवतरित होते हैं। कोई को पता ही नहीं कि कब आते हैं, कब प्रवेशता हुई। शिव बाबा तो बच्चा बनता नहीं, वह तो बूढ़े वानप्रस्थ अवस्था में आते हैं। कब आया उसकी डेट ही नहीं। कृष्ण की तो तीस तारीख है, वह गर्भ से पैदा हुआ। यहाँ शिव बाबा तो ज्ञान का सागर है, उनका छोटा रूप तो है नहीं जो बड़ा होकर फिर ज्ञान सुनाए। कृष्ण तो मनुष्य था, मनुष्य को कभी ज्ञान का सागर कह नहीं सकते। कृष्ण तो मनुष्य था, देहधारी मनुष्य को कभी ज्ञान का सागर कह नहीं सकते। श्री कृष्ण का जन्म तो स्वर्ग में हुआ, वह किसको राजयोग सिखाते? श्री कृष्ण का जन्म तो स्वर्ग में हुआ, वह किसको राजयोग सिखा न सके कि खुद ही राजा है। बराबर तुम जानते हो कि इस समय निराकार शिव बाबा आकर हमें राजयोग सिखाते हैं, पतितों को पावन बनाकर राजाओं का राजा बनाते हैं। उस हद के रात और दिन तथा इस बेहद के रात और दिन के अर्थ में भी फर्क है। ये है संगम। जबकि ब्रह्मा की रात पूरी हो, ब्रह्मा का दिन शुरू होता है। ये है बेहद की रात्रि, अज्ञान अंधकार। सतयुग में सोजरा। बाप कहते मैं आता हूँ, मेरी कोई विशेष तिथि तारीख नहीं है। कृष्ण कृष्ण राम आदि की तो तिथि तारीख है, मुख्य ही दो, श्री कृष्ण और श्री राम। अभी कृष्ण जयंती आती है तो उनको समझाना है, कृष्ण तो छोटा बच्चा है, रात दिन तो ब्रह्मा का गाया हुआ, ब्रह्मा का दिन श्री कृष्ण, ब्रह्मा की रात है ब्रह्मा। फिर श्री कृष्ण सतयुग का फर्स्ट प्रिंस, ब्रह्मा है लास्ट जन्म। ब्रह्मा ही फिर सो कृष्ण बनता है। संगम युग पर शूद्र से ब्राह्मण, ब्रह्मा ही फिर सतयुग में श्री कृष्ण बनता है। कृष्ण की रात व कृष्ण का दिन नहीं कहेंगे। यह शिव जयंती व शिवरात्रि कहो। शिव जयंती कहना ठीक है, ये भी समझाना होता। वह गर्भ में तो आते नहीं हैं, साधारण तन में आते हैं। कृष्ण की तो आठ पीढ़ी चलती है, सतयुग में तो आठ जन्म चलते हैं। छोटेपन में उनको मोहन अथवा कृष्ण कहते हैं, जैसे प्रिंस ऑफ वेस्ट है, जैसे पहले पहले गद्दी इंद्रप्रस्थ की, प्रिंस ऑफ इंद्रप्रस्थ, इंद्रप्रस्थ का फर्स्ट राजा, फिर वह प्रिंस से किंग होगा, कृष्ण अक्षर नहीं, फिर महाराजा नाम गाया जाता है। श्री लक्ष्मी नारायण को महाराजा महारानी कहते हैं। असल नाम महाराजा महारानी, ऐसे नहीं कि नारायण ने ज्ञान दिया था। स्वयंवर बाद श्री कृष्ण ही फिर नारायण बनते हैं। अभी ज्ञान सागर शिव का नाम तो बदलता नहीं, एक ही नाम है। उनका वह रथ तो बड़ा है, आने से ही ज्ञान सुनाना शुरू कर दिया। शिव बाबा ने आने से ही ब्रह्मा तन में अवतरित होकर उनके द्वारा ज्ञान सुनाना शुरू कर दिया। ये ब्रह्मा तो कुछ नहीं जानते थे, समझ में आता है कि इनमें आया हुआ है जो वो साक्षात्कार करा। ये साक्षात्कार का राज अथवा ये नॉलेज शुरू में पहले समझ में नहीं आता था। ब्रह्मा बाबा कहते हैं कि साक्षात्कार का राज अथवा ये नॉलेज शुरू में पहले समझ में नहीं आता था। बाबा अपना अनुभव बताते हैं, ब्रह्मा बाबा, कि शुरू में जब बनारस गए तो दीवारों पर गोले गोले आदि निकालते थे, पर समझ कुछ नहीं आता था कि ये क्या है, क्योंकि ये तो जैसे बेबी बन गए। शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा साक्षात्कार में चित्र बनवा रहे थे, तो नया जन्म लिया ना। कहते हैं ना बाबा हम आठ दस मास का आपका बच्चा हूँ, तो मैं भी छोटा बच्चा हो गया, पहले कुछ समझ में नहीं आता था। ये ज्ञान की बातें और थी, अभी तो सीखते सीखते कितने वर्ष हो गए, अभी बाप की बातें समझ में आती हैं। बच्चों का श्री कृष्ण जयंती पर समझाना है, बच्चों को श्री कृष्ण जयंती पर समझाना है। चित्र तो बराबर हैं, झाड़ में देखो ऊपर ब्रह्मा का चित्र है। मक्खन तो ये हप कर लेते, मक्खन तो ये हप कर लेते, विश्व के मालिक बने का मक्खन है। कृष्ण सतयुग की प्रारब्ध लेकर के आया है। श्री कृष्ण है सतयुग का फर्स्ट प्रिंस, फिर उनके बच्चे भी प्रिंस बनेंगे। ये है उनकी प्रारब्ध जो कलयुग में तो थी नहीं। तो ये सूर्यवंशी की प्रारब्ध किस समय किसने बनाई? गाया जाता है ज्ञान सूर्य प्रगटा अज्ञान अंधेर विनाश। ज्ञान सागर तो शिव बाबा है, वो आए हैं और स्वर्ग की स्थापना कर रहे हैं। कंट्रास्ट फल बताना है, कृष्ण कैसे गीता सुना सकता है। पहले तो बच्चा है, गर्भ में आया, फिर दिखाते हैं वह कंस जरासंध आदि थे, वहाँ तो कोई असुर हो ना सके, सतयुग में तो कोई असुर हो ना सके। असुर और देवताओं की लड़ाई दिखाते तो ज़रूर असुर कलयुग में अंत में होंगे, देवताएँ सतयुग के आद में। दोनों की लड़ाई तो लगी नहीं, बराबर लड़ाई बराबर है। देवताएँ तो जहाँ हो ना सके। असुर दिखाते हैं कलयुग में, सतयुग में देवताएँ, असुर और देवताओं की तो लड़ाई लग ना सके। बराबर ये महाभारत लड़ाई है, देवताएँ तो जहाँ हो ना सके। असुरों की असुरों में लड़ाई चली है। मुसलमानों का राज्य भी देखते हो, बराबर यादव कौरव पांडव भी हैं। पांडव हैं नॉन वायलेंस अर्थात अहिंसक, योग बल वाले। जहाँ तो रक्त की नदियाँ बहती रहती, दुश्मनी तो है आपस में। पार्टीशन में रक्त की नदी कितनी अच्छी बही थी, भाई भाई की युद्ध हुई, भाई भाई तो है ना। वह तो एक दो का खून करते हैं, तलवारें चलाते हैं, तब रक्त की नदी बहती है। और ये संगम का समय है, रक्त की नदियाँ बहने के बाद फिर दूध घी की नदियाँ बहनी है। वो सतयुग में बहेंगी, ये कलयुग अंत में। कृष्ण तो छोटा प्रिंस है, उसको तो ज्ञान का सागर कह नहीं सकते। देवताओं की तो महिमा गाई जाती है कि वो सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण संपूर्ण निर्विकारी मर्यादा पुरुषोत्तम थे। ये महिमा बच्चे की तो हो नहीं सकती। महिमा हमेशा राजा रानी की चलती है। वो फिर श्री लक्ष्मी नारायण सतयुग में यही राधे कृष्ण स्वयंवर के बाद श्री लक्ष्मी नारायण बनते हैं। वह फिर सतयुग में फिर श्री कृष्ण को द्वापर में ले गए। कितनी बड़ी भूल कर दी। लक्ष्मी नारायण की छोटेपन की कहानी कोई बता ना सके। राम सीता की तो फिर भी कुछ ना कोई बताते हैं। लक्ष्मी नारायण की तो महिमा गाई जाती है कि वो सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण संपूर्ण निर्विकारी मर्यादा पुरुषोत्तम, अहिंसा परमो धर्म। अच्छा, फिर उनको राज्य किसने दिया? लक्ष्मी नारायण कहने से तुम्हें सतयुग याद आता। ये है नर से नारायण बनने की कथा, सत्य नारायण की कथा कहेंगे। सच्चा बाबा ज्ञान का सागर आके सच्ची कथा सुनाते हैं। सारे सृष्टि के आत्मधन की कथा है, उसमें श्री लक्ष्मी नारायण की कथा भी आ जाती है कि उनकी चौरासी जन्मों की कथा दिखाते हैं। श्री नारायण की कथा से ही तो बेड़ा पार हुआ। बराबर बाप बैठ बच्चों को नर से नारायण बनने की सच्ची कथा सुनाते हैं। श्री नारायण तो बड़ा है ना, राधे कृष्ण जिनका स्वयंवर के बाद श्री लक्ष्मी नारायण नाम रखा है। बाबा ऐसे ऐसे निबंध देते हैं, फिर तुमको विचार सागर मंथन करना है। तुम जानते हो अब यह कलयुग, यादव कौरव पांडव भी हैं, कलयुग का समय भी है। कलयुग के बाद ज़रूर सतयुग होगा। बाबा कहते मीठे बच्चे, मैं गाइड बनाया हूँ, रावण के चंबे से छुड़ाए पावन बनाकर तुम्हें साथ ले जाऊंगा, आत्माओं को ले जाऊंगा ना। गाया जाता है आत्मा परमात्मा अलग रहे बहुकाल, सुंदर मिलन सजरा जब सतगुरु मिला दलाल। महिमा उस एक निराकार की है कि सुंदर मेला कर दिया जब वो सतगुरु दलाल के साथ अर्थात ब्रह्मा द्वारा मिला। यहाँ तो सब गुरु हैं, सतगुरु मिला दलाल के द्वारा, यहाँ तो सब गुरु हैं। इस समय सत परमपिता परमात्मा दलाल के द्वारा अर्थात ब्रह्मा द्वारा मिलते हैं। परमात्मा निराकार वे आकर इनमें प्रवेश कर आत्माओं की सगाई अपने साथ कराते हैं। कहते हैं मुझ परमपिता परमात्मा को याद करो। इस शरीर में बैठकर कहते हैं माँ मेकम याद करो, मैं तुमको माया रावण से लिबरेट कर साथ ले जाऊंगा, फिर तुमको रजाई देकर मैं निर्वाण धाम बैठ जाऊंगा। माया रावण से लिबरेट कर साथ ले जाऊंगा शांति धाम, फिर तुमको स्वर्ग में भेज दूंगा। कृष्ण थोड़ी ऐसा कह सकते हैं। ये है आत्मा और परमात्मा का मिलन। कृष्ण तो छोटा बच्चा है। तो बाबा ने समझाया कैसे इनमें प्रवेशता हुई। फिर समझने लगा, ब्रह्मा बाबा समझने लगे कि मैं राजाओं का राजा बनता हूँ। फिर समझने लगे मैं राजाओं का राजा बनता हूँ। विष्णु का साक्षात्कार हुआ, दिल में बहुत खुशी हो गई। फिर विनाश का साक्षात्कार भी हुआ शुरू में, परंतु इतना समझ में नहीं आता था। विष्णु का साक्षात्कार हुआ तो खुशी हुई, फिर विनाश का भी साक्षात्कार हुआ, पर उस समय इतना समझ में नहीं आया। अभी समझते हैं कि ये बाबा ने साक्षात्कार कराया कि तुम ही नर से नारायण बनेंगे। बाबा अपने आप से बातें कर रहे थे कि पता नहीं क्या होता है जो शिव बाबा को याद करना भूल जाता हूँ। ऐसे तो नहीं कि जब आप प्रवेश करते हैं, बाबा अपने आप से बातें करते रहे कि पता नहीं क्या होता है जो शिव बाबा को याद करना भूल जाता हूँ।
ऐसे तो नहीं कि बाबा जब प्रवेश करते हैं तब समझता हूँ कि बाबा आया है। याद रहती है। बाबा चला जाता है तो भूल जाता हूँ। क्या मेरी याद से आते हैं? ऐसा कहे मैं घड़ी घड़ी याद करता हूँ। भलावे, इसमें तो सबका कल्याण है। याद ही मुख्य होती है। तो बाबा ने समझाया, गीता जयंती के बाद होती है श्री कृष्ण जयंती। पहले है शिव जयंती, फिर गीता जयंती, फिर श्री कृष्ण जयंती। शिव तो बड़ा है ना, फट से आया और गीता सुनाई, छोटा तो नहीं। माना ब्रह्मा बाबा के तन में आते हैं तो तन बड़ा है। इन इन बातों पर विचार सागर मंथन करना चाहिए। पहले ख्याल करो कि शिव किसको कहते हैं, जिसकी रात्रि गाई जाती। सतयुग तो है श्री कृष्ण की राजधानी। नर से नारायण बनने की नॉलेज तो ज़रूर बाप ही देंगे। ये नॉलेज फुल है और किसी को भी नॉलेज फुल नहीं कह सकते। गॉड इज़ नॉलेजफुल, वह रचयिता है, मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है। वही ड्रामा की नॉलेज सुनाएंगे। ड्रामा कब शुरू होता और फिर कब पूरा होता है ये किसी को पता ही नहीं। सतयुग से कलयुग अंत तक वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी कैसे चलती है ये कोई समझा ना सके। सुनाए वो जो त्रिकालदर्शी हो। त्रिकालदर्शी तो कोई है नहीं सिवाय एक शिव बाबा के। वही तुमको आकर त्रिकालदर्शी बनाते हैं, अर्थात तीनों कालों का ज्ञान देते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रीत मात पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते बाबा, गुड मॉर्निंग। अब धारणा के लिए मुख्य सार पॉइंट है, मास्टर नॉलेजफुल और त्रिकालदर्शी बन श्री कृष्ण और परमात्मा शिव के महान अंतर को स्पष्ट कर घोर अंधेरे से निकालने की सेवा करनी है। दूसरा, बाबा जो ऐसे निबंध देते हैं उस पर विचार सागर मंथन करते रहना है। ख्याल करना है कैसे हम किसको समझाएं। अब है वरदान। सतगुरुवार प्यारे बाबा का वरदानी हाथ सिर पे रख हम ये वरदान सुनेंगे। बुद्धि के चमत्कार द्वारा आकार में साकार का अनुभव करने वाले दिलाराम के दिल रूपा भाव।
कई बच्चे आए बल पीछे हैं, लेकिन आकार रूप द्वारा भी अनुभव साकार रूप का करते हैं। ऐसे अनुभव से बोलते हैं कि हमने साकार से पालना ली है और अब भी ले रहे हैं। तो आकार रूप में साकार का अनुभव करना ये बुद्धि की लगन का, स्नेह का प्रत्यक्ष स्वरूप है। ये भी बुद्धि के चमत्कार का सबूत है। ऐसे बच्चे दिलाराम बाप के समीप दिलाराम के दिल रुबा हैं, जिनके दिल में सदा यही गीत बजता है कि वाह मेरा बाबा वाह। स्लोगन है, त्यागी आत्मा के हर कर्म व पदम में सफलता समाई हुई है। त्यागी आत्मा के हर कर्म व कदम में सफलता समाई हुई है।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्ञान मोती।
ओम।
ये एक बहुत संस्कारितापूर्ण वीडियो है। जरूर देखें, कोई भी मिस न करे।